नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अनुश्का और आज के इस वीडियो में आपके साथ बनारस हिंदू युनिवरसिटी एडमिशन से जुड़ी बड़ी अपडेट शेर करने वाली हूँ तो आज के इस वीडियो को आप सभी लोग लास तक देखें वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब अवश करें तो दोस्तो बनारस हिंदू विश्विद्याले में सैक्षनिक सत्र 2023 से लिए अंडर ग्रेजुएट कोर्स में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है जैसा कि आप सभी जानते हैं यू आवेदन करने के में यूनिवर्सिटी के अडमिशन पोर्टल भू-online.in पर जा करके आपको फॉर्म को भरना है यह आवेदन प्रक्रिया 26 जून तक चलेगी आवेदन करने से पहले स्टूडेंट्स विश्विद्याले की वेबसाइट पर उपलब्ध इंफॉर्मेशन लिंक पर क्लिक करना होगा जहां चातर की मांगी गई जानकारी आपको भरनी होगी यूनिवर्सिटी सिर्फ उन्ही स्टूडेंट्स का आवेदन स्विकार करेगी जो सी उईटी यूजी परिक्षद 2023 में उपस्तित हुए थे जानकारी की मुताबित पिछले साल विश्वि इनमें undergraduate courses यानि सतना तक 3 साल के होते हैं और post graduate course 2 साल का होता है इसके अलावा छातरों के लिए कई तरीके के डिपलोमा कारिकरम भी चलाए जाते हैं इनमें से कई डिपलोमा एक साल तो कई 2 साल के भी होते हैं इसके साथ ही ये courses जो हैं ये college संचारित करती हैं तो अगर आप आपको form भड़ना है दोस्तों तो अपिस की website पर जाकर के जल्दी से जल्दी fill up कर लें इसी के साथ आज के इस वीडियो में इतना ही जहन बने मात